दोस्तों, TARGETWITHPSPARIHAR channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि दैनिक सायंकाल समाचार के इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। बात कर लेते हैं सबसे पहले टेलीग्राम को लेकर के बहुत सारी सोशल मीडिया में चर्चाएँ तरह तरह की, और मामला तब गर्म हो गया जब कल जो टेलीग्राम के सीईओ है उनकी गिरफ्तारी हो गई थी। उसके बाद में ये न्यूज़ वायरल होने, होने लगी और मैंने इस पर कोई वीडियो भी नहीं बनाया, क्योंकि मैं व्हाट्सएप की कोई न्यूज़ देता नहीं हूँ। मैं, मेरे पास जो भी न्यूज़ होती है वो ऑथेंटिक न्यूज़ होती है। तीन दिन बाद मैं उनको वेरीफाई करता हूँ और मुझको पहले ही पता था कि ये जो न्यूज़ है वो पुरानी है 2018 की। मैं इसकी चर्चा नहीं कर रहा हूँ, मैं नई चर्चा कर रहा हूँ अभी 10 मिनट पहले की। अभी अभी एबीपी न्यूज़ के हवाले से ये सूचना दी गई है कि भारत सरकार ने टेलीग्राम के खिलाफ एक बड़ी जाँच शुरू कर दी है और ये आप देख सकते हैं अभी ये 31 मिनट पहले की न्यूज़ है एबीपी लाइव। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सूचना आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर और वो एबीपी न्यूज़ पर। मैंने इसको यहाँ पर क्लिक किया और ये एबीपी न्यूज़ खुल गया है और एक सेकेंड, ये इसको नहीं खोलना है, मुझको न्यूज़ खोलना है, तो ये न्यूज़ खुल गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर लिखा है Telegram ban in India, messenger app under investigation over extortion और gambling following CEO Pavel Durov arrest. तो ये जो है वसूली और जुए वाली एक्टिविटीज़ को लेकर के जांच शुरू की गई है। और नीचे लिखा है कि यहाँ पर इसी न्यूज में the Indian government has launched an investigation into the messaging platform Telegram following concern that the app is being used for illegal activities such as extortion and gambling. This inquiry, which could potentially lead to a ban on the app, is being conducted by the Indian Cybercrime Coordination Centre I4C in collaboration with the Ministry of Home Affairs, गृह मंत्रालय के सहयोग से MHA and the Ministry of Electronics and Information Technology, तो सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के भी सहयोग से, according to report by Money Control. और वहीं पर नीचे लिखा है is Telegram going to be shut down in India, तो जांच तो शुरू कर दी है गृह मंत्रालय के सहयोग। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि the outcome of investigation will determine whether Telegram continue to operate in the country. ये जो आउटकम आएगा जांच का, इन्वेस्टिगेशन का, ये वो निर्धारित करेगा कि टेलीग्राम का क्या होगा। Although Telegram currently complies with India's information IT rules requiring the appointment of key officer and the publication of monthly compliance report, तो मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट तो देता है और जो भी अधिकारियों की नियुक्ति वगैरह होती है उसके बारे में जानकारी देता है। लिखा है the probe, जो जांच है, may reveal whether these measures are sufficient. तो जो जांच हो रही है वो ये निर्धारित करेगी कि ये सारी की जो सारी जो चीज़ें हैं वो पर्याप्त हैं या नहीं है। लेकिन एक चीज़ जो निकल करके आ रही है कि जो भी इलीगल गतिविधियां हो रही हैं, जो भी वो उसकी जानकारी नहीं देता है, उसमें ये सहयोग नहीं करता है। और यहाँ पर एक दूसरा समाचार पत्र है, उसमें भी यही जानकारी दी गई और नीचे उसमें लिखा हुआ है कि, कि गैरकानूनी गतिविधियों के मद्देनजर यह निर्णय सरकार ने लिया है कि इसके खिलाफ बड़ी तादाद में शिकायतें मिली। इसमें लिखा है कि information and technology ministry tele, Telegram के जरिए होने वाली विभिन्न गैरकानूनी गतिविधियों जैसे मनी लॉन्ड्रिंग, मादक पदार्थों की तस्करी, पीडोफिलिक कंटेंट को शेयर करने समेत तमाम अवैध एक्टिविटी पर जल्द ही अपनी सिफारिशें होम मिनिस्ट्री को भेजेगी। और IT ministry के एक अधिकारी के मुताबिक विभिन्न अवैध एक्टिविटी को लेकर के टेलीग्राम पर मिनिस्ट्री की नजर है। टेलीग्राम को लेकर के भारत सख्त है और नीचे लिखा है कि इसके खिलाफ बड़ी तादाद में शिकायतें मिली हैं, जबकि देश में दर्ज तमाम मामलों में इसके इस्तेमाल का आंकड़ा पहले से मौजूद है। इसमें ऑनलाइन गैम्बलिंग, साइबर क्राइम भी शामिल है। जबकि होम मिनिस्ट्री ने कई गैर कानूनी गतिविधियों को लेकर के मिनिस्ट्री से इस ऐप को लेकर के राय मांगी है, जिन पर होने वाली बैठक के बाद उन्हें भेज दिया जाएगा। आगे लिखा है इसमें कि कड़ा कदम उठाएगी भारत सरकार। नीचे लिखा है कि होम मिनिस्ट्री के तहत काम करने वाले Indian cyber crime coordination centre और आईटी मिनिस्ट्री टेलीग्राम के पर्सन टू पर्सन कम्युनिकेशन की निगरानी कर रहे हैं। अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि देश में टेलीग्राम ऐप के 50 लाख से ज्यादा रजिस्टर्ड यूजर्स हैं। इसमें संदिग्ध अकाउंट के खिलाफ पहले कार्रवाई की गई है, लेकिन अब इस ऐप के खिलाफ कड़ा कदम उठाया जाएगा। टेलीग्राम समेत कुछ अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बीते कुछ सालों में क्रिमिनल एक्टिविटी को बढ़ावा देने के तौर पर उभरे हैं। इनके जरिए हुए साइबर क्राइम और गैर कानूनी ऑनलाइन गेमिंग के चलते भारतीयों को करोड़ों रुपए का नुकसान झेलना पड़ा है। नीचे पेपर लीक वगैरह के बारे में भी लिखा हुआ है कि टेलीग्राम पर बिके नीट के प्रश्न पत्र। और अभी आपने देखा होगा पुलिस में भी फर्जी तरीके से लोग पैसे मंगा रहे थे टेलीग्राम के द्वारा, और यूजीसी नेट का भी पेपर बताया गया था कि टेलीग्राम से वायरल हुआ। तो बहुत सारी चीज़ें इस तरीके की इसमें बताई गई हैं। नीचे लिखा है कि भारत ने बैन किए हैं ये प्लेटफॉर्म। तो इसके पहले भी भारत सरकार ने बहुत सारे जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है वो बंद किए हैं, टिकटॉक वगैरह आप लोग जानते ही हैं। तो ये आभासी दुनिया सोशल मीडिया का कोई कुछ भरोसा नहीं है, कब क्या हो जाए, कौन सा चैनल उड़ जाए। यूट्यूब मेरा चैनल है, पता नहीं, भरोसा नहीं है कब उड़ जाए, बहुत सारे चैनल भी उड़ गए हैं। इसी इसीलिए दो तीन प्लेटफॉर्म पर एक्टिव रहना चाहिए। और एक बात और बता दूं कि ज़्यादा इसमें परेशान होने की आवश्यकता है भी नहीं। जितने भी थे पहले सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर जो टिकटॉक में थे, अचानक से जब टिकटॉक बंद हो गया था तो ऐसा नहीं है कि उनका सब कुछ बंद हो गया, सारे के सारे वो लोग वापस आ गए, कोई यूट्यूब में आ गया, कोई कहीं और आ गया, सारे के सारे लोगों वो लोग उसी तरीके से फेमस हो गए और उसी तरीके से जो उनका चैनल है, जो भी चैनल है, चाहे वो यूट्यूब का हो, चाहे वो क्या बोलते हैं इंस्टाग्राम का हो, वहाँ पर फॉलोअर्स मिल गए और फिर से उनका उसी तरीके से चलने लगा। और ऐसा शायद ही कोई होगा जो टिकटॉक में जो बंद हुआ हो और वो इंस्टा या यूट्यूब में फेमस ना हुआ हो। तो एक बार जो ब्रांड बन जाता है वो कहीं पर भी रहे, वो अपनी जगह बना लेता है, अपनी पहचान बना ही लेता है। फिलहाल अभी बहुत कुछ के पाना मुश्किल है, बहुत सारी चीज़ें भविष्य के गर्त में है। TGT PGT को लेकर के चर्चा करते हैं। सुबह एक वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया था, युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह ने बहुत सारी जानकारियाँ दी थी शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के, TGT PGT को लेकर के, एलटी ग्रेड को लेकर के। तो बहुत सारे विद्यार्थियों ने कमेंट किया TGT PGT को लेकर के, फोन भी मेरे पास आया। तो उनकी तो ये मांग है कि, और ये उनकी कोशिश है कि ये जो परीक्षा है वो नवंबर के महीने में हो जाए, अक्टूबर नवंबर के महीने में ये असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती और TGT PGT इसी साल हो जाए, ये मांग है युवा मंच की। और इसको लेकर के कई बार धरना प्रदर्शन भी किया गया और हमेशा यही चीज़ कही भी गई है। ये चीज़ उन्होंने भी आज कही थी कि जो उनको अधिकारी बता रहे हैं, जो भी चीज़ें हैं, और लेकिन जो मैं बताऊं आप लोगों को, जो मुझे लगता है, क्योंकि आप लोगों ने मुझसे पूछा तो मुझे लगता है कि इसमें भी देरी लगेगी। देरी का कारण ये है कि अभी बहुत सारी चीज़ें शेष हैं। जैसे आपको पता होगा कि अभी चेयरमैन तो है ही नहीं है, अभी तो डिप्टी सचिव भी नहीं है। सुबह के पेपर में भी आज ये ये जानकारी दी गई थी। अभी वित्त नियंत्रक लिखा हुआ है, वित्त नियंत्रक के पद पर प्रभारी हैं, ये देखिए यहाँ पर नीचे लिखा है।
और विधि अधिकारी, वित्त एवं लेखाधिकारी, एक कंप्यूटर आईटी समन्वयक के पद पर नियुक्ति होनी शेष है इस आयोग के माध्यम से। तो अभी बहुत सारे अधिकारियों और कर्मचारियों की नियुक्तियाँ होनी है। साथ में आपको और बता दूँ, जो मुझे जानकारी मिली है कि अभी अभी एक शिक्षा भर्तियाँ जो होनी, शिक्षकों की जो भर्तियाँ होनी है, उसकी एक नियमावली भी बननी है। चूँकि इंटरमीडिएट एक्ट 1921 पुराना, आज से कई साल पुराना जो एक्ट है उसके तहत भर्तियाँ होती हैं। लाहौर की डिग्री यहाँ की भर्तियों में मान होती है और यहाँ पर जो नया कोर्स चले हैं स्नातक परास्नातक के, उन कोर्स की मान्यता नहीं है। मामला कोर्ट में पहुँचता है, इसको लेकर के तरह तरह की भ्रांतियाँ आती रहती हैं कि ये बदलाव किया गया, वो बदलाव किया गया, लेकिन आप लोगों ने कुछ नहीं सुना होगा अभी तक कि पीजीटी की वास्तव में अर्हता क्या है। आपने नहीं, वास्तव में देखिए लिखित रूप से आपको जानकारी दी गई कि नहीं दी गई है कि अभी बीएड है पीजीटी में कि नहीं है। अभी आपको कोई जानकारी नहीं दी गई है कि जो TGT में जीएस है कि नहीं है। अभी एक पूरी नियमावली बननी है जो भर्ती की नियमावली है। अभी आपने जो नियमावली देखी है, जो ड्राफ्ट आपने देखा है, वो ड्राफ्ट वो केवल शिक्षा सेवा चयन आयोग किस तरीके से काम करेगा, कि चेयरमैन नहीं रहेंगे तो कार्यवाहक चेयरमैन कैसे काम करेगा, कितने दिन तक कौन कौन से काम कर सकता है, ये इस तरीके की चीज़ें उसमें हैं। लेकिन अभी तक भर्ती की नियमावली भी बननी है, वेबसाइट नहीं बनी है आज तक शिक्षा सेवा चयन आयोग की। बहुत सारी चीज़ें भी, बहुत सारे काम बाकी हैं, इसलिए लगता है कि अभी इसमें देरी लगेगी। और देरी का कारण केवल और केवल दो लोग हैं। एक सबसे पहला जो कारण है उत्तर प्रदेश सरकार है, दूसरा कारण उत्तर प्रदेश के छात्र हैं। कमेंट तो बहुत सारे विद्यार्थी करती हैं, लेकिन जब भी कोई धरना प्रदर्शन या मांग शांतिपूर्वक तरीके से जब भी बुलाया जाता है, जब भी कहा जाता है, तो कोई नहीं पहुंचता है। तो कुल मिलाकर के मेरे कहने का मतलब है कि ज़्यादा संभावना है कि आपकी जो परीक्षा है, जो प्रक्रिया चल रही है, जो जिस तरीके की एक्टिविटीज़ छात्रों की है और जो प्रक्रिया चल रही है शिक्षा, शिक्षा सेवा चयन आयोग की छः महीने में सदस्य आते हैं, अब छः साल बाद सदस्य आते हैं, उसके छः महीने बाद में फिर कार्यवाहक की नियुक्ति होती है, फिर उसके छः महीने बाद कुछ और होता है। जिस जो प्रक्रिया जिस तरीके से चल रही है उससे तो लगता है कि अभी लंबा समय है और आपकी परीक्षा अगले साल जा सकती है, जिसके चांसेस लगभग सत्तर प्रतिशत हैं कि आपकी जो परीक्षा है वो अगले साल होगी, फरवरी या मार्च के महीने में। अगली जो सूचना है वो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में भी विद्यार्थी पूछ रहे थे कि, कि अब जो विद्यार्थियों को निकाला जाएगा, फिर अगर समायोजन होगा दोबारा तो बीएड वालों का क्या होगा, बीएड वाले कहाँ जाएंगे या भारांक दिया जाएगा नई भर्ती में। तो सरकार तो सूची जारी करने की तैयारी कर रही है, लेकिन अभी थोड़ा सा उसमें समय लगेगा। लेकिन उसके पहले ही मामला वही आ गया है सुप्रीम कोर्ट वाला, तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा लगता है कि जो ये मामला है वो सुप्रीम कोर्ट से ही फाइनल होगा। और चूंकि अभी तो दो दिन पहले जानकारी दी गई थी कि जो अचयनित छात्र हैं सामान्य वर्ग के वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं। अभी आज जानकारी मिली है कि जो चयनित विद्यार्थी हैं, जो शिक्षक हैं, वो सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। और हालांकि जो ओबीसी पिछड़ा वर्ग के जो विद्यार्थी हैं, जो मांग कर रहे हैं, कई साल से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उन विद्यार्थियों ने भी सुप्रीम कोर्ट में, उनको आशंका थी कि कोई ना कोई जो ग्रुप है वो निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाएगा, तो उन विद्यार्थियों ने पहले ही कैविएट दाखिल कर दी है। तो अभी ये मामला सुप्रीम कोर्ट जाएगा, सुप्रीम कोर्ट से ही डिसाइड होगा कौन रहेगा कौन जाएगा, वो चीज़ें फाइनल होंगी बिल्कुल। और सब दूध का दूध पानी के पानी आ, सब क्लियर हो जाएगा। सरकार की योजना थी कि लगभग जो है बहत्तर सौ के आसपास विद्यार्थियों को पास कराने की योजना थी, तो सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है। अंतिम सूचना है, बारहवीं की मार्कशीट में बड़ा बदलाव लिखा है। जल्द ही देश की शिक्षा व्यवस्था में बड़ा बदलाव हो सकता है। अब क्लास बारह की फाइनल मार्कशीट में नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं का रिजल्ट भी जोड़ा जा सकता है। इसे लेकर के एनसीईआरटी की बॉडी परख ने शिक्षा मंत्रालय को जून 2024 में एक्विवेलेंस ऑफ बोर्ड्स रिपोर्ट सौंप दी है। इस रिपोर्ट में नौवीं से ग्यारहवीं के रिजल्ट को क्लास बारह में शामिल करने का सुझाव दिया है। देश के सभी शिक्षा बोर्ड्स को बराबर स्तर पर लाने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के आधार पर एनसीईआरटी की नई संस्था परख ने यह रिपोर्ट तैयार की है। एक टोटल मार्कशीट बनेगी जिसमें नौवीं के पंद्रह परसेंट, दसवीं के बीस परसेंट, ग्यारहवीं के पच्चीस परसेंट, बारहवीं जो नंबर आएंगे उसका चालीस परसेंट और टोटल रहेगा। तो हालांकि कुछ बोर्ड्स ने इसका विरोध किया है। उनका कहना है कि ये संयुक्त रिपोर्ट तो अच्छा है, लेकिन इसमें नौवीं और बारहवीं को एक न रखा जाए, दसवीं और बारहवीं के दो कार्ड बने, दसवीं में नौवीं के नंबर और दसवीं के नंबर दोनों को जोड़ दिया जाए, नौवीं के चालीस परसेंट नंबर जोड़े जाएं, दसवीं के साठ परसेंट नंबर जोड़े जाएं, और उसी तरीके से बारहवीं में कक्षा ग्यारह के चालीस परसेंट और बारह के साठ परसेंट नंबर दिए जाए और एक मार्कशीट बने। देखते हैं क्या होता है। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।